Kerala में एक व्यक्ति की मौत idli खाते खाते हो गई। अब आप सोचेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है। दरअसल व्यक्ति idli खाने की प्रतियोगिता में भाग ले रहा था। इसमें कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा idli खानी थी, लेकिन ज़्यादा idli खाने के चक्कर में इस व्यक्ति के गले में एक idli फंस गई, जिससे उसे सांस लेने में परेशानी हुई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। ऐसे में जानना ज़रूरी है कि ज़्यादा खाने से और जल्दी खाने से मौत कैसे हो जाती है। एक्सपर्ट्स बता दें कि एक साथ ज़्यादा भोजन करना जानलेवा हो सकता है। जब कोई व्यक्ति जल्दबाजी में खाना खाता है या खाना खाते समय ज़्यादा बात करता है तो इससे खाना सांस की नली में फंसने का रिस्क ज़्यादा होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप खाना निगलते हैं तो इस दौरान सांस की नली खुद को बंद कर लेती है और खाना सांस की नली में ना जाकर फूड पाइप के जरिए पेट में जाता है। लेकिन जब कोई व्यक्ति जल्दी जल्दी खाना खाता है तो इससे कुछ मामलों में सांस की नली को बंद होने का मौका नहीं मिल पाता और खाना इस नली यानी कि विंड पाइप में फंस जाता है। ऐसे में जब खाना सांस की नली में फंस जाता है तो शरीर में रिस्पिरेटरी सिस्टम पर असर पड़ता है। ऐसा इसलिए क्योंकि खाना फंसने से सांस लेने में परेशानी होती है। अगर एक से दो मिनट तक सांस ना आए तो शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। इससे ज़्यादा देरी होने पर दम घुटने लगता है और व्यक्ति की मौत तक हो सकती है। सांस की नली में खाना फंसने से रिस्पिरेटरी सिस्टम फेलियर हो जाता है, जो मौत का कारण बनता है। मेडिकल भाषा में इसको एस्पिरेट कहते हैं। आमतौर पर सांस की नली में खाना नहीं फंसता है, लेकिन ऐसा तब होता है जब कुछ ही सेकंड में कोई व्यक्ति एक साथ बहुत सारा भोजन करता है। इसको मेडिकल की भाषा में स्पीड ईटिंग कहते हैं। इस तरह भोजन करना खतरनाक हो सकता है। अगर भोजन सांस की नली में जाकर फंस जाए और निकल नहीं पाए तो मौत हो जाती है। इस तरह की घटनाएं आमतौर पर तेजी से भोजन करने या फिर भोजन करते समय ज़्यादा बात करने या हंसने से होती है। छोटे बच्चों में भी इस तरह की परेशानी देखी जाती है। छोटे बच्चों में खाना सांस की नली में फंस जाता है। सांस की नली में अगर खाना फंसता है तो पहले व्यक्ति को हल्की हिचकी आती है और फिर सांस लेने में परेशानी होती है। अगर आप भोजन जल्दी जल्दी कर रहे हैं और अचानक हिचकी आ गई है तो बिना देरी किए आपको तुरंत कम से कम दो गिलास पानी पीना चाहिए। इसके अलावा व्यक्ति की पीठ को आप हल्के हाथ से थपथपा कर खाने को, फंसे हुए खाने को निकाल सकते हैं। पानी में बेकिंग सोडा भी मिलाकर भी पी सकते हैं, ये भी फायदेमंद होता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप अन्य खबरों के लिए देखते रहिए tv9 bharatvarsh.